कि नमस्कार सिक्षार्तियों मैं कृष्ण कांत्रिपाथी एन आई उएस के इस इस्टूडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं आज हम जिस विसे आप चर्चा करेंगे वह है दुती भासा अर्जन विदेशी भासा के संदर्व में और हमारे साथ विसे विसे सग्य है वर् के साहयक अचार, य॥्योपक्टर पतनजली मिष्वा का स्वागत करता हूं नमसकार मिष्वागत जी है और मैं इस विसे संदर्व में आप से जनना चाहूंगा मिष्वाजी कि हमारे सघ्चार्थियों को बताएं और हम को बताएं कि ढूती भासा अर्जन से क्या अतात पर बहुत ही मौलिक प्रश्ण है जब भी हम दुतिय भाशा अरजन के संदर्व में बात करते हैं तो हमें यह जानना चाहिए कि दुतिय भाशा अरजन क्या है American Speech Language Hearing Association ने इसको परिभाशत करते हुए कहा है कि दुतिय भाशा अरजन या अनुकरमिक भाशा अरजन पहले से सीखी हुई भाशा के बाद दूसरी भाशा को सीखना है जो भी हम दूसरी भाशा सीखते हैं मात्र भाशा के अलाबा या चेत्री भाशा के अलाबा वो दुतिय भाशा कहा जाएगा कहा जाएगा पहले से सीखी हुई भाषा के बाद दूसरी भाषा सीखना एक बहुत बड़े लिंग्विस्ट हुए हैं तो सुच जी ये कहते हैं कि भाषा अधिक्रहण के लिए जागरूक व्याकरणिक नियमों के व्यापक उपयोग और थकाव अभ्यास जिसे टीडियस ड् माध्यम के रूप में कारे करती है और वहीं द्वितिय अथ्वा विदेशी भाषा बहु भाषिक वातावरण में वयचारिक आदान-प्रदान के माध्यम का कारे करती है यहें द्वितिय भाषा का फंक्शन कि कि किस प्रकार से द्वितिय भाषा काम करती है चौंस्की आप विशय के मुकाबले सार्व भॉमिक सफलता के सबसे बड़ी कसरोटी पर खरा उतरना चाहिए और कम से कम ध्यानिक उद्देश्यों के लिए भाषा का सहज और उपयूगत प्रियोग इस उपलब्दी को अपनी भाषाओं में हर बच्चा स्कूल जाने से पहले पा लेता है औ पर राथ्रिय फोकस समूह जो की दोहजार नौ में अंग्रेजी सिक्षण को लेकर के जो पोजिशन पेपर है जो एंसी एफ से नहीं जो एंसी आइटी ने जिसे पब्लिश किया हुआ है पोजिशन पेपर जो है पोजिशन पेपर जो है हलाकि एंसी अप से भी जुड़ा की महत्ता क्या है और चौंस्की के बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण कॉग्निटिफ साइकोलोजिस्ट हुए हैं जिनको हम जानते हैं जीन पियाजे बीड में में हम सब लोग परचित होते हैं डेलेड में भी जीन पियाजे के चर्चा बहुत जादे हैं हमारे विद्या और इस द्रिश्टिकोण के अनुसार सभी ज्यानत अंत्र जिसे नौलेज सस्टम कहते हैं संबेदी प्रेरकी अंत्र रचना जिसे अंग्रेजी में हम लोग सेंशरी मोटर मेकनिजम कहते हैं कि माध्यम से निर्मित होते हैं जिसमें बच्चा आत्मसाती करन और समायोजन के माध्यम से कई रूप रेखा हैं जिसे कि हम इसकी मेटा कहते हैं का निर्माण करते हैं और इस बात को भी राश्टिये फोकस समोह ने भारतिय भाषाओं के सिक्षण के संदर्व में अपने पोजिशन पेपर में महत्तपूर्ण अस्थान दिया है तो चौमस्की और जीन प और इसका अध्यान क्या समझ में आता है तो एक द्वितिय भाषा के नियंतरित समझ के साथ सीखने वाला कैसे एक नई भाष प्रणाली विख्षित करता है यह ब इक महत्तपूर्ण प्रश्ण है इसमें क्यों द्वितिये भाषा सीखने वाले ज्यादा तर सिक्षार थी अ और क्यों को सिक्षार्थी एक से अधिक भाषा में मूल भाषा की तरह प्रहुईडता प्राप्त कर लेते हैं कौन सा ऐसा कॉपनिशन का लेवल है जिसकी वजह से वह ये प्राप्त कर तो यह सब मूल भूत प्रशन है जिसका हम लोग उत्तर ढूंटते चलेंगे अपने इस में तो सिक्षार्थी द्वितिय भाषा को सीखने के लिए जिन तकनीकों को प्रयोग करता है वह है मूल भाषा अथ्वा मात्रि भाषा के मौजूदा ग्यान का विभिन परिश्थित्यों में अनुप्रयोग करके इसके साथ साथ भासा सीखने संबंधी सामान्य अधिगम विवर रचनाओं के निर्माण एमम अनुप्रयोग के द्वारा, भाषा की सारोगोमिक विष이션ताओं को अपना करू लैंगुज एक उनिवरसल फेंगेना है और जो ग्रामर है, जिसे उनिवरसल ग्रामर कहते हैं, तो उसकी विशिष्टाओं को अपना कर और द्वितिया भाषा के अंतरास्ट्रे ग्यान को बोल चाल की भाषा के रूप में अपना कर और इस ऐसा करने में यह जो नवीन प्रक्रियाएं जो वो अपनाता है इन नवीन प्रक्रियाओं के माध्यम के रूप में कारे करते हुए सिक्षार्थी के लिए अपनी एक अलग भाषा प्रणाली विकसित करने में मदद तो करती ही है लेकिन परंपरागत प्रक्रियाएं द्वितिय भाषा ग्रहण में हमेशा ही दिखती है नवीन तक्निकों के द्वारा जो हम द्वितिय भाषा सीखते हैं उससे परामपरागत तक्नीके जो हैं वो खारिश नहीं हो जाती हैं और दोनों का कॉम्बिनेशन मिलके द्वितिय भाषा को सीखने में सहयोग प्रदान करता है। इसको इस तरीके से भी समझे हम कि सिक्षार्थी द्वितिय भाषा सीखने में संप्रेशन संबंधी कठनाईयों से निपटने के लिए जो कम्मुनिकेशन में परशानी आती हैं पूर्व ज्यान के आधार पर संप्रेशन रणनीतियों का नियोजित रूप से उप्योग करते ह हैं जिसे हम लोग कम्मुनिकेटिव टेक्निक्स कहते हैं अब इन सब चीजों को यह हम लोग जब समझ लेते हैं तो दूसरी तरह की बाते आती हैं कि आखिर द्वितिय भाषा ग्रहन करने में सिक्षार्थी को कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं कौन से यही मैं जानना चाहरा था सब्सक्राइब करने में विद्यार्थियों को कौन से ऐसे कारते हैं सिक्षार्थी को जो कारते है उनकी हम लोग बहुत सूख्ष में चर्चा करते हुए दिटो सब लोग जानते हैं और बहुत कौन कारण है वयक्तिक विभिननता दिससे हम individual differences कहते हैं, कई लोगों की language adaptability बहुत बहुत बहुतर होती है, कई लोगों की language adaptability बहुत बहुत बहुतर नहीं होती है, यह आपके आसपास के परिवेस पर भी निरबर कर सकता है, जो कि नरधादित करता है कि आप किस प्रकार के इंसान बनेंगे, दूसरा जो है rate of development, जिसे यह अभी एक महत्वपोन कारक है, level of achievement, जो overall development है, विकास पे असर पड़ता है, कई बार कई बच्चे जो है language में उतनी प्रोफिशियंट नहीं होते हैं, language disabilities की बज़े से भी ऐसा होता है, तो वालग क्या विकास की जो दर होनी चाहिए, वो proper होनी चाहिए, वो standard होनी चाहिए level of achievement भी है, उसका level of achievement कक्षा में कैसा है, इससे भी उसके अद्वितिय भाषा ग्रहन करने पर अंतर पैदा होता है, और सिक्षार्थी के संग्यान आत्मक, जैसे हम cognitive कहते हैं, भावा आत्मक, जैसे हम affective domain कहते हैं, और सामाजिक पहलू, जैसे हम social पहलू कहते हैं, यदि वो सामाजिक रूप से बहुत जादे सक्रिय नहीं है, और सामाजिक रूप से यदि वो बहुत जादे लोगों के साथ घुलता मिलता नहीं है, तो भी उसका language acquisition जो है, वो प्रभावित होता है, सामाजिक अंतर क्रिया के माध्यां से भाषा अच्छे सीखी जा सकती है, यदिति भाषा के सब्दों का प्रियोग जादे होता है, तो जाहिर सी बात है कि उन शब्दों को वो जादे असानी से सीख पाएगा, चुकि वो परिवेश में है, उसके NCF 2005 जिस बात पे बल भी देता है, कि परिवेश जो है वो महत्वपून है बच्चे का, जिस परिवेश में ब रक्षा से बाहर होता है, लेकिन आप उसको फॉर्मल सेटिंग में चीजों को समझाते हैं, जिब कि भाषा तो लगातार सीखते रहने का नाम है, लगातार कोई यह नहीं कह सकता कि मैं इस भाषा में बिल्कुल परिपून हो गया हूं, जो कि नए ने शब्दों को सीखने क क्रम हमेशा जारी रहता है, और हम लोग आस पास परिवेश्ट अपने दोस्त मित्रों से, अपने कुलीक से, पियर ग्रूप से, यह सारी चीज़ चीज़ें, लेंग्विज डायमिक प्रोसेस है, इसके अलावा सामान नरधारित कारक जैसे एज, आयू पर भी निरभर करता है, भाषा अधिगम अभिवरित्य जिसे हम कहते हैं, उस पर भी निरवर करता है, और कई ऐसे वारियेबल्स हैं, जो की और प्रभावित करते हैं, जिसे वारियेबल फैक्टर जैसे की मोटिवेशन, अभी प्रिरण या नीड, आपको उस लेंविज की दृतिय भाषा की न जिखाने वाला उसको कैसे सिखा रहा है, कैसे पुनरबलन दे रहा है, कैसे रिनफोर्स कर रहा है, तो यह चीजे महत्वपूर्ण है, इसके अलावा अधिगम शैली जो है, लर्निंग स्टाइल, जैसे अध्यान संबन्ति, उसकी आदितें क्या हैं, स्टड़ी रिलेटेड जैसे कि कोई सिक्षार्थी का स्तर जो है, इस बात से पता चलता है कि वो अग्यान कैसे ग्रहन करता है, और कैसे अधाना बनाता है, कैसे प्राप्त अग्यान को संगठित करता है, और कैसे उसे याद रख पाता है, तो यह कॉगनिटिव स्टाइल जो है, वो काफी और अधिकम बातावरन जैसे कक्षा कक्ष का संगठन कैसा है कक्षा के स्थिति कैसी है शान्त है कि भीड भरी क्लास है बिल्कूल ओवर्क्राउडडेट क्लास है कि दस बच्चे हैं कि एक ही साथ सो बच्च सीख रहे हैं ये मानना है कि दुती भासा ये विदेशी भासा का अरजन अगर जो सिक्षन होता है उसमें बड़ी क्लास में कठिन जाता है लर्निंग और बालकों की संख्या कितनी है ये बहुत एक बार मिरधारित करता है उपलब्द अधिगम सहयक समगरिया आदिया आपके पास क्या है चुकि हम लोग यह बाद ठीक तरीके से जानते हैं कि अधिगम तभी होता है जब वो भाशा का अधिगम विशेश कर तभी हो पाता है जब हम इस से उसके मल्टी सेंसेस को प्रभावित करते हैं तब तक मल्टी सेंसेस प्रभावित नहीं होते हैं तब तक अधिगम ठीक तरीके से नहीं हो पता और इस अधिगम को करने के लिए द्वितिय भाशा के लिए कुछ रणनीतिया महत्तपूर्ण जी मैं चाहूंगा कि आप इस रणनीतियों प्रिकास डालें कौन-कौन से द्वितिय भाशा करजन कर सकते हैं रणनीतिया भी महत्तपूर्ण है टॉक साहब और रणनीतियों के साथ-साथ उसका प्राकृतिक क्रम क्या है यह भी बहुत महत्तपूर्ण है यह मैं उस पे एक-एक करके हम लोग उसे बात्चित करेंगे चेस्टर फिल्ड हैं चेस्टर तो जैसे किसी शब्द या धांचे की नकल करना किसी बच्चे को कोई शब्द आपको सिखाना है तो उसको कहा जाएगा आप रिपीट करिए याद करना जैसे मेमोराइजेशन कहते हैं जैसे गीत, कविताएं, श्लोक जैसे आप संस्कृत को द्वितिय भाशा के रूप में अंग्रीजी में भी कपलेट्स जो हैं उनको याद करा रहे हैं तो मेमोराइजेशन भी एक महतपूर रणनीत ही हो सकती है यह जो रिपीटीशन है यह मेंटल रिहरसल कह सकते हैं हाँ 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 तो रिपीटीशन के बाद मेमोराइजेशन का क्रम आता है और इसके को आप किसी को शिखाते हैं जैसे सब्द या वाक्यांस जो एक हिकाई के रूप में कार्य करते हैं उनको सिखाना' या कई बार हम लोग अंग्रेजी सिखाते रघ्र अभीवादन सिखाने के लिए उसमें बना देते हैं कि दिए सब्जेक आएगा फिर हैपिंग बर आएगा डूडज और वाजबर आये गए इसे structure बना कि यह तो एक उदाण है इसके अलावा भी जैसे अभिवादन हम सिखाते हैं तो हम यह नहीं सिखाते है morning good हम सिखाते है उसको good morning एक क्रम है उसके लिए कोई दिमाग लगानी के जूरत नहीं होती है कि वो सीख जाता है कि good morning ही बोल बोलना है good afternoon बोलना है तो यह क्रम हो सकता है महतव इसके अलावा मोखिक ध्यान के तरीके जैसे वर्बल अटेंशन जेस्चर्स कहते हैं जैसे भासा जिससे अंता क्रिया को प्रारंब किया जा सके यह महतव है एक सुर में जवाब जवाब देना बच्चे बहुत इंज्वा इसके अलावा विस्तार कहते हैं जैसे आवासिक सूचना से परे भी अतिरिक तो सूचना देना और उसको इस बात है तो प्रेड़ित करना कि जितनी बात बतानी है इसको और आप इलाबरेट करके बताओ तो नए-ने शब्द ढूंडता है नए-ने स्ट्रक्चर ढूंडता ह और ढूंड के वह उत्तर देता है इसके अलावा प्रत्याशित उत्तर जोसे एंटिसेपेटरी एंसर कहते हैं जैसे अन्ने के द्वारे लिखे गए अधूरे वाक्यानशों को पूरा करवाना आपने कहीं वर्ब छोड़ दिया आपने कहीं हेल्पिंग वर्ब छोड़ और से कहा कि आप उसको पूरा करो तो इससे उस वाक्यानशों को वह सीख पाता है और ग्रामर के व्याकरन के जो स्ट्रक्शर से उनको समझ पाता है अभी हमारे जो जो बोर्ट है विभिन राज्यों के उन्होंने एक वर्क बुक भी भासा दुती भासा में जोड़ दी है तो को आजाता है कि आपनी गलती की है और आप खुद से इसको करेक्ट करिए मदद के लिए आगरह करना अपील फॉर असिस्टेंस जिसे हम लोग कहते हैं तो इन सब चीजों के द्वारा इसके अलावा भी सपष्टी करन के अन्रोज जिसे रिक्वेस्ट फॉर क्लारिफिकेश तो यह भी एक तरीका अध्यापक इस्तेमाल करता है बड़ी धिमानी से बड़ी होश्यारी से कि उसको यह भी भान नहूंकि उसने कोई तुरूटी की है और जब बोबारा बोलता है बच्चा तो सामाने तयाव वो समच जाता है कि मैंने कहीं गलती की है और खुद ही करेक् बच्चों के लिए, होम यो जूलियट, या कोई छोटा सा play आयो जित्निया और या टेक्णिक भी हमारे नुती भाषा सिक्षन्ट के एक महत्फूर टेक्णिक है, ड्रामा या रूल प्लेइंग ड्रामा और रूल प्लेइंग, तो रूल प्लेइंग के द्वारा भी अभिने के दौरा भी या किसी की mimicry कराके आप कहें कि आप कैसे Trump बोलता है या कैसे Australian रिकी पॉंटिंग कैसे बोलता है तो बच्चे इसको बहुत इंजॉय करते हैं तो उसकी नकल भी उतारते हैं और नकल उतारने के क्रम में they improve their accent, they improve their pronunciation अप्रटेक्ष रूप से भाषा स्क्षन हो जाता है तो यह सारी रणनीतियां 12 रणनीतियां हमने आपके सामने बताई और इनको इसी क्रमियदे प्रैक्टिस किया जाए तो वह जादी प्रभावी हो पाता है रड़नीतियों का कोई आधार भी है जैसे कहेंगे दुतिय भाषा अरजन के सिध्धान्त क्या-क्या है तो उन सिध्धान्तों में थोड़ा सा प्रिकास आप आप जिसे नए संप्रतियot को खोजने में प्रिकास नॉलेज है इसके अलावा अधिसंग्यानात्मग व्योजनाई है जिसे स्ट्राटेजीज कहते हैं और मिटा कॉगनेटिव स्ट्राटेजीज के थूँ यह दूसरी भाषा के प्रभावी अध्यान को सुविधा जनक बनाने के लिए व्यक्तिगत समय शारणी के आयोजन के साथ साथ नए संप्रत्य को खोजने में मदद करता है इसके अलावा सामाजिक व्यूह रचिनाएं हैं जिसे सोशल स्ट्राटेजीज कहते हैं यह भाषा के मौलिक वक्ताओं के साथ बातचित करने के अवसर तलासने में सहायता करती है जैसे कि यदि बारिकियों को सीख लेता है इसके बाद आपने जो प्रशन पूछा है कि द्वतिया भाषा आजिन से संबंदित महत्पुन सिधान्त कौन-कौन से हैं उस पर चर्चा करेंगे एक क्रेशन महोदे हुए है लिंग्वेस्ट क्रेशन महोदे ने कहा है कि इसमें कोई संदेह न भाषाओं के लिए जो सिक्षन नाम का पोजिशन पेपर है उसमें कोट भी किया गया है तो इससे आप इसके महत्ता का अंदाजा लगा सकते हैं कि यह कितना महत्पुन कोटेशन है पेज नंबर 11 पे जिकर आता है और यहां भी कहा जाता है कि द्वितिया भाषा का अर्जन किन-किन सिध्धान्तों पर आधारित है और क्या-क्या सिध्धान्त है उसके उसको एक-एक करकर सिध्धान्तों को हम लोग लेते चलेंगे और उसको समस्ते चलेंगे कि द्वितिया भाषा अर्जन का सिध्धान्त जो है वो क्यो महत्पुन हैं सबसे पहला सिध्धान्त है सारोभौमिक सिध्धान्थ यह सिध्धान्थ दो परिप्रेक्षों में भाशाई सारोभौमिक्त परिवाजित करता है पहला प्रदत चालित परिप्रेक्ष ज़把它 जुसे data हम लोग कहते हैं जो भाशाओं की सतही विशेश्ताओं को यह जानने के लिए देखता है कि भाशाओं में कैसे भिन्नता है और किस प्रकार कि सिधान्त इस भिन्नता से उत्पन होते हैं प्रदत चालित परिप्रेक्ष भासाई तंत्र को बाहिकारक इवं निवेश जिसे कि इन्पुट कहते हैं उसका आधार मानता है तो ये पहला इसका परिपेक्ष है और इस परिपेक्ष में भाषा के प्रकार भाषाओं में मौजूद पैटर्न, जो पैटर्न मौजूद हैं, जो स्ट्रक्चर मौजूद हैं, सब्जेक्ट के बाद अब्जेक्ट आएगा कि हल्पिंग वर्ब आएगा, इस तरह के पैटर् और इस परिप्रेक्ष के अनुसार भाशा आम बातों पर ध्यान केंद्रित करती है जैसे विशय क्रिया और यह परिप्रेक्ष भासा के स्वारभौमिक गुणों को संदर्वित करता है जैसे स्वर, जैसे कि क्योंकि सभी भाषाओं में स्वर हैं, तो जो उसके स्वारभहों में गुण हैं, जिसे कि युनिवर्सल ग्रामर कहते हैं, उसके स्वारभहों में गुणों को एक करके आइडेंटिफाई करता है, जिससे कि कोई भी व्यक्ति जो है, उन तमाम चीजों क जो कि एक भाषा से दूसरी भाषा में common हैं, एक भाषा से दूसरी भाषा में भी मौजूद हैं, उनको सीखने और समझने की कोशिश करता है। दूसरा जो है, इसका सिध्धान्त जो है, वो सिध्धान्त चालित परिपेक्ष है, जिसे theory-driven approach कहते हैं। जो व्याकरण के आतियतिक मूर्त सिध्धान्त को नरधारित करने के लिए भाषा के गुणों का गहन विशलेशन करता है। भाषा जिसे हम लिंग्विस्टिक अप्रोच कह सकते हैं, जो की theory-driven होता है, वो practical approaches पर बेस्ट नहीं होता है। और इसकी लिए वह भाषा का डिसेक्शन करता है। भाषा के अंदर छुपी हुई व्याकरणाई गुणों दोशों को समझ विक्सित करने का काम करता है। और इस प्रकार से उस तंत्र को संग्यानात्मक और भाषाई प्रक्रियाओं के लिए उत्तरदाई आंतरी कारक मानता है। और इस परिपेक्श के अनुसार मानों मस्तिस्क के कुछ सद्धान्त जैविक रूप से पहले से ही नरधारित हैं आता है भाषा, स्वाभाविक या जन्मजाद तरीके से हासिल होती है। और यहाँ परिपेक्श सारवभॉमिक व्याकरणा को मस्तिस्क के एक हिस्से के रूप में देखता है। वह कहता है कि सारवभॉमिक व्याकरणा व्युनिवर्सल ग्रामर मस्तिस्क के एक डोमेन पे निर्भर करता है। और इस परिपेक्ष के अनुसार मस्तिस्क में सद्धान्त और सर्तों के समोग उपस्थित होते हैं, जहां भाषा का ग्यान विकसित होता। यह उनिवर्सल ग्रामर का जो concept है यह linguistic concept नहोंकर biological concept है। इसमें कि हमारे brain हमारा brain इस तरीके से hard-wired है कि वह भाशा का एक grammar जो है वो समझने के लिए equipped है शायद animal brains इस तरीके से equipped नहीं हो दूसरा सिध्धान जो है वह है व्यवहारवादी सिध्धान्त 1950 के दशक में व्यवहारवादी सिध्धान्त ने मनो विज्ञान और भाशा विज्ञान दोनों को प्रभावित किया और दोनों पर प्रभुत्व स्थापित किया यह सिध्धान्त बताता है कि बाहरी उद्धीपक आंतरिक प्रतिक्रिया को प्राप्त कर सकता है और बदले में आंतरिक उद्धीपक को परिवर्थित कर सकता है जो कि बाहरी प्रतिक्रियाओं को जन्म देता है यही वियोहारवाद का मूल सिध्धान्त भी है आप जानते हैं और अधिगम या सीखने की प्रक्रिया की व्याख्या सिध्धान्तवादियों द्वारा उत्तेजना प्रद्क्रिया पुरसकार जिससे हम लोग stimulus response reward कहते हैं और श्रिंखलाओं के रूप में इसी stimulus response reward के रूप में इसको किया और यह श्रिंखला कर्म पर्यावरन के प्रकृति और सीखने वाले विद्यार्थी की प्रकृति पर बहुत हद तक निर्भर करता है हम देखते हैं कि परयावरान की प्रकृति कैसी है और विध्यारती जो सीख रहा है उसके लिए ठीक तरीके से तयार है कि नहीं तयार है तो इस पर निरुबर करता है अभ्यास का जो सिधान्त है सहले विवारवात से ही लिए गया हान अगला सिध्धान वो है वह है सहज घ्याणवादी सिध्धान जिसे हम लोग अमज चुराथा है सचीर अनुसार वयक्ती में भारसा सीखने के स्वाभाविक एंव जन्मजात समताय होती है इनेट कपासिटी है लैंग्विज एकवजिशन, लैंग्विज गरहन करना जो है, वो इनेट कपासिटी है, चौमस्की जो है इसके प्रखरप्रवरतक हैं, और चौमस्की इस बात पर बल देते हैं, अर्थात इस सिधान्त के अनुसार बालक भाशा सीखने सम्मंदित, ये मह ख्रमताओं के साथ ही जन्म लेता है उसके अंदर खुद ही hardwired है वो इस तरीके से है कि वो बाइलोजीकली वो इस तरीके से equipped है कि वह भाशा सीखने के ख्रमता जो है वो internalize है उसके अंदर उसके लिए कुछ उसे effort बहुत जादे नहीं करना है लेकिन कुल्मिलाजुला के उसका brain जो है उसके साथ ही equipped है और चॉमस्की आपने पहले ही नाम ले लिया कि चॉमस्की ने स्वयाम भाशा के स्वभाविक गुणों के अस्तित्व का दावा किया जो कि भाशा के नियमों की अधिक्ता के बावजूद कम समय में बच्चे के स्व कैपासिटी हम प्रॉण लोग दो तीन साल में भासा नहीं सीख नहीं सीख पाते तो इसका मतलब है कि कहीं न कहीं इन्नेट कैपासिटी है कि आप एक उम्र तक यदि आस पास का वातावरान उस प्रकार के भाशा सीखने के लिए सहयोगी है तो आप बहुत आसानी से सीख ज जो है एक छोटे ब्लैक पॉक्स में बंद है जिसे वो भाशा अधिग्रहन युक्ति कहता है एल एडी बहुत पॉपुलर है एल एडी कहता है और इसकी चर्चा जो है नौाम चांप्सकी ने उन्नेस वपैंसट में एक पुस्तक लिखी थी आस्पेक्ट आप दा थियरी से पब्लिश हुई थी Cambridge University Press से उसमें इन सब बातों की प्रमुक्ष रूप से कोई यदी इसके बारे में ज्यादा जानना चाहता है तो चौंप्सकी के उस मूल पुस्तक को देख सकता है और पढ़ सकता है अब सिधानत संग्यानात्मक सिधानत यह सिधानत इस बात का करूंगा और यह विचारधारा जीन प्याजे के विचारों पर आधारित है जीन प्याजे का मत है कि तर्क पूर्ण चिंतन जैसे हम लॉजिकल ठिंकिंग कहते हैं भाशाई और गयर भाशाई दोनु प्रकार के विकास के लिए आवश्यक अंतर नहित कारक हैं और हम आगे होना जब बढ़ते हैं तो एक और सद्धानत ऐता है जिसी हम सामाजिक अंतर क्रिया का सउसाइटि में करता है तो भाशा इस सद्धांत परिया बल देता है और सामाजिक अंता क्रियावादी मानते हैं कि भाषा सामाजिक भूमिका के दोरान उत्पन होती है जो विचारों के आधान प्रदान का माध्यम बनती है तो सोशल रोल बहुत इंपोर्टेंट है परिवेश वह वाताबरण भाषा के विकास में महतपूर भूमिका निभाते ह और परिवेश के वयस्क जो कि एडल्ट जीसे हम कहते हैं भाषा आरजन करने के उपकारण के रूप में कारे करते हैं एक और बहुत वुन व्यक्ति आते हैं जिनने हम वाइगोट्सकी के नाम से जानते हैं वाइगोट्सकी ने भी इसके चर्चा की है और कहा है कि बच्चे स अननुक भाषा के माध्यम से वह ख़ुज से संवाध करता है जबकी सामाधिक महाषा के माध्यम से वह भिषे सारी दुनिया से संवाध स्थापित करता है इस प्रकार से उशल इंट अरेक्शन फियरी जो है यह बर अब हमत पुन सड्धांत और यह एक संगै में बहुत सम नवाद मिस्राजी.